राम राम जी रादे रादे आशा खरती हूं आप सब स्वास्तों गोई चली वह जोवे किन आता कि यहाख नेता है अव्हाज मैं करहे हुँ बना आता है तो और चिंव एक हो लिए चालू बज्ग करी आदै और दो से तीन हरी मिर्ची और दो से तीन लेसन की कली हैं, नको भी मैंने खाट लिया है, और आधी सिम्ला मिर्च लिये, दो बड़ी प्याज लिवी हैं, अब मैंने कड़ाई गैस पर रग दीती और कड़ाई में तेल अच्छी से गर मोच जुका था, उसके बाद मैंने प्याज को थोड़ी ची सोफ्ट कर लेना है अच्छा लगता है सेंविच तो ने हमकड़ाण बची बूंगा जल्दि कर दनाएं इसको भी हम जाद नहीं पकाएंगे, बस थोड़ा सा पकाआएंगे, उसके बाद हम इसमें आľु डालेंगे, आलु हम फोड़ के डालेंगे, आप पोड़ कर्पटी की अपर आज से ही फोड़ुंगी थोड़े बड़े, ठोड़े थोड़ी खाने में अच्छी लगती है इसल डाल दिया है बड़ा पव मसाला मैंने घरपे बनाया था अगर आप लोग कऊगे बहुत अच्छा आया था और भी बहुत प्यार आया था अब चलिए हम अपने गिरिल को फ्रीट करने के लिए रखते हैं जाने की सैंविच मेकर को इसको हमको पांच मिनट के लिए बस प्लक लगाके सुच आप कर देना है तो बढ़ी आराम से खटता चालू कर देंगे तो व अब इसको हम पानी जाने कर सकते दो कर सकते हैं इसलिए मैंने टिसु पेपर से अच्छे से साब कर दिया है अब इसको हम मैं खटका चालू कर दिया है मैंने देख सकते हो light चालू हो चुकि इसकी अभ पांच मिनट के अंदर फ्री विट होगे तैयार हो जाएगा मैं पहली तो बहुत ही अच्छा आया था बढ़िया आप देख सकते हो मैंने एक ब्रेट की स्लाइस को ले लिया है उस पर मैंने इस टैपिंग वाला जो भड़ता बनाया था हालू का वो लगा लिया है अब मैं दो तरह से सेंड़िच बना रही हूं आप लोग देखिए एक बना रही ह यहां किता रही है तो पनी डाल सकते हैं और विह कुछी मतलब सकते हैं आप पनी डाला है कि दाला है और ट्रेमाटर की स्लाइस काटकर निया तो आप लोगों को जो भी स्विट कॉर्न हो या चीज हो जो इस चीज है लगा सकते तो इससे इसका फ्लेवर और ज्यादा बढ़ जाएगा तो मैंने पहले ही वही बाला प्रोसेस किया है और अगर आप चटनी या सॉस लगा सकते तो वह भी लगा सकते हो फिर उसके बार श्टैफिंग लगाना बर जाएगा पनीर्स स्टैफिंग रखे लगाएगा तो एक प्याज की श्टैफिंग रखोंगी फिर इसको हमको दूसरी बिरट से गल कर देर आएग अगर आपके पास बटर है तो बटर से ग्रीज कर सकते हो लगा सकते हो इस पर गी है तो गी से लगा सकते हो मैंने गी लगाया था तो कि इस टाइम मेरे पास बटर खतम हो गया था तो मैंने गी लगाया है अब आप देख रहे हो मैंने गी लगा रही है दोनों साइड अच्छे से ब्रेट सोग लेती है बस इतना ही उसके ऊपर नहीं लगाना है हमको वांपे sandwich maker में सिर्फ ऐसे लगा के रख दिना है। उपर से वांपे आपने को कुछ नहीं करना है। दोनों साइड लगाया है मैंने इस दोनों साइड अच्छे से टेश्ट अच्छा आए गगा और अच्छे से प्रूप कर फ्रीट हो गया कि नहीं तो हो गया था तो मैंने उस पे उपर एक सेंविच इदर रखी है और आप इंदर दिखाती हूं आपको रखे बस मेरे को यहीं पर डर लग रहा था पता नहीं कितना सेगना है क्या नहीं सेगना है कही जल ना जाए नया आए कुछ हो ना इसमें इसलिए मैंने और मेरे को यह भी नहीं पता था कि जहां जे तो जानती थी कि दोनों साइट से सिखता है प्रिमी में उसको सेंविच को पलट रही हूं देख सकते हो और आप लोगों को यह वाज आ रही हो तो आज नवरात्रे का देना है तो यह माता हैं मतलब आ रह है सबकर जीवन में खुशाली लाए अब देख सकते हैं ब्रेट मैंने निकाल लिये बढ़िया अच्छे से सिख गई है लेकिन थोड़ा आप लोगों को हल्की लिख रही होगी लेकिन अच्छी क्रिस भी हो चुकी थी और मैंने इसको बंद भी कर दिया है मैं इसको साप भ अगर आज की रेसिपी पसंद आई है तो लाइक से कमेंट सब्सक्राइब ज्यादा से ज्यादा करें और नेस्ट रेसिपी फिर मिलेगी आपको देखने के लिए अब देख सकते हैं मैं इसकी सफाई कर दिये ठंडा हो जाएगा उसके बाद इसको डखके रखोंगी यह दे